हर हर महादो, हलो माई डियर प्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूटूब चैनल यूनिक वीडियो अट्टा पर बहुत बहुत स्वागत है, आसा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, अच्छे नहीं, बहुत ही मज़े में होंगे और अपनी लाइफ को अच्छे से जिनके वारे में एभी हम बात करने वाले हैं और और ऐसे आमेजिंग से वारे में बात करने वाले हैं जिन जानकर आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है तो आप लोग से मेरी ये रिक्वेश्ट है कि इस वीडियो को बिना इसकी के पूरा लाश्ट दब दे हैं आपको ऐसे ऐसे नोलेज के बारे में आज पता चलने वाला है जिससे आपको लगेगा कि आपने बहुत कुछ आज अर्ण किया है मनी को अर्ण करना ही लाइफ में सब कुछ नहीं है हमें नोलेज भी होना चीए और अपने आज पास और इस दुनिया में क्या क्या है क्या चल रहा है इसके बारे में पता होना चीए और दुनिया में बहुत कुछ ऐसा है जो अभी हमें भी जानना बाती है और आपको जानना बाती है, तो आए शुरुवात करते हैं, उन्हें में से कुछ ऐसे तथों के बारे में हम बात करते हैं, जो हो बहुत ही रोचक तथ हैं, तो श्टार्ट करते हैं, बिना समय वरवात के यह हुए, आते हैं आज के अपने हम अमेजिंग फैक्श नमर वन के ब बहुत सारे लोग उसको लिए यूज करते हैं, तो कामन सी बात है कि मोचली सभी लोग अपने घर पे यूज करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब बात यहां पर यह है कि अब आप लोगों सोच रहोंगे यह पैरा सूट की बारे में आ, क्या अमेजिंग फैक्श है और इसके ब ब्यूटी प्रोड़क्ट नहीं है, बलकि इससे F-S-S-A-I द्वारा मंचूरी दी गई है कि इससे खाया भी जा सकता है, तो आपको जानगर फ्वासा चटका जरूर लगा होगा, कि हम लोग बोलते हैं पेरा सूट हैर ओल, पर उसके हैर ओल कहीं नहीं लेगा होता है, तो अच्छा लगा, ठीक है, Amazing Faction No.2 की बात करते हैं, तो सो, हम सभी में, हम में से सभी लोग जानते होंगे कि बिच्छू, बिच्छू सभी लोग जानते होंगे, तो बिच्छू को यवारे में एक ऐसी Amazing बात आपको बताने जा रहा हूं, साय जो आपको पता हो, भी सकती है औ मुझे कमेंट में जरूर बता है, बिच्छू ऐसा जनवार है, जो 6 दिनों तक सांस रोग सकता है, हाँ जी आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, बिच्छू 6 दिनों तक सांस रोग सकता है, आपको सुनकर अश्र हो रहा होगा, ठीक है, आते हैं अपने Next Question पर, जो Amazing Facts का Question No.3 ह तो हम बाद करते हैं, Question No.3 की, बिच्छू, हाँ जी, बिच्छू की बाद कर रहे हैं, बिच्छू का जहर गुनिया का सथ से महंगा तरल पदार्थ है, जिसके एक गैलन की कीमत 39 मिलियन डॉलर होती है, यानि करीब 76 करोन रुपे प्र लीटर, यस, क्या सुना आपने, 76 करो हैं, बिच्छू का जहर गुनिया का सबसे महंगा तरल पदार्थ है, जिसके एक गैलन की कीमत 39 मिलियन डॉलर होती है, यानि करीब 76 करोन रुपे प्र लीटर, अब हम अपने Question No.4 की बाद करते हैं, हमारी नसों में खून 400 किलो मेटर प्र गंटा की रप्तार से रोड़ता ह और पूरे दिन में लगबग 9600 किलो मेटर की दूरी देगरता है, तभी हमने से किसी ने यह नहीं सोजा होगा, कि हमारी नसों में जो फून दोड़ रहा है, उसकी स्कीड क्या है, उसकी स्कीड है 400 किलो मेटर प्र गंटा, अब आप सोच सकते हैं, जहे हम बात करते हैं Question No.5 Question No.5 मेरा यह है कि एक मृत साप का मृत सिर अपनी मौत के कुछ घंटे बात भी काट सकता है, हम जी आपने सही सुना कि एक साप जो मर जाता है, मरने के बाद उसका सिर होता है, वो अपनी मौत के कुछ घंटे बात भी काट सकता है, इसलिए मरे हुए साप के सिर से दूर रह चैन्owan चाहिए चलिए आते हैं के सिक्ष बंगलादेश हैं ब्लेट बनाने के लिए एक समय पांच रूपाई के च He니u out बना यह ऐसे में ब्रडब बनाने वालों को खासा फैदा होता था इस को देखते इस सिक्ता को बनाने में इस्तेमाल होने वाले मैटल को बदन दिया म्डिए हमसी रेंगे कि यह पांच रुप्यर का सिक्का और वो उसका टबलफ प्रोफिट ले रहे थे और जिसके लिए वो तसकरी भी करने लगे इसलिए स्रकार को क्या गंताव ना बड़ा मंगोलिया जाती की एक ममी को साल 2014 में दस हजार फीट की उचाई पर खो जा गया था इस ममी में सबसे हैरान कर देने वाली बात ये थी कि इसके पहने हुए चूते आज के एडिड़ेस स्पोर्ट सूज की तरह दिखते हैं अब आप सोचते होंगे कि ममी ममी हजारों सालों पहले से की रही होगी और तप चलन में अडिड़ास की जैसे हाँ आप ये टेकनिक थी वो कहां से लाए ये तो वही बता सकते हैं चलि हम अंगले फैक्ट के बारें बात करते हैं ये आपके इंडिया से जुड़ा हुआ है महाराष्टा के पुने से पुने के एक सेलोन में 80 ग्राम सोने के रेजर से लोगों की दाड़ी बनाई जाती है जिसकी कीमत 4 लाग भारती रुपए है इस सेलोन में एक बार दाड़ी बनवाने का 100 रुपए चार्ज की लिया जाता है पुड़े के एक सैलून में, ऐसा सैलून है पुड़े में, जहां पर एक 80 ग्राम सोने के रेजर से लोगों की दाड़ी बनाए जाती है और जिसकी कीमत चालना खरती रुपए है, इस सैलून में एक बार दाड़ी बनवाने का 100 रुपह जाज लिया जाता है अरे कमाल है ना, हम आप बात करते हैं अपने फैक्स नमबर 9 की आज तक की 80% हवाई जहाद दुर्गटना एं उड़ने के 3 मिनट के अंदर या लेंडिंग के समय आखरी 8 मिनट के अंदर हुई है सबसे बड़ी हवाई जहाद दुर्गटना 1977 में टेक आफ करते हुए हुई थी जिसमें लगबद 500 लोगों की जान गई थी हाँ जी सबसे बड़ी हवाई दुर्गटना जो है वो सन 1977 में टेक आफ करते हुए हुई थी इसमें 500 लोगों की जान गई थी अब बात करते हैं Fats No.10 जापान का पासपोर्ट दुनिया का सबसे सक्त साली पासपोर्ट है इस पासपोर्ट की मदस से आप 191 देशों में दिनावीजा के यात्रा कर सकते हैं सही सुना आपने 191 देशों में दिनावीजा के यात्रा कर सकते हैं है न चौपने वाली बात येस पैक्ट नमबर 11 आज भले ही एक डॉलर की कीमत 74 रुपए तक पहुच चुकी है लेकिन सन 1917 में एक रुपए की कीमत 13 डॉलर हुआ करती थी सबसे अमेजिंग फैक्ट यह है कि अब आप सोच रहे होंगे कि जो एक डॉलर है उसकी कीमत 74 2017 में एक रुपए की कीमत 13 डॉलर हुआ करती थी नेक्स्ट गुस्सा करने से इम्मून सिस्टम गुम्जोर होने लगता है हार्ट अटेक की संभावना बढ़ने लगती है इसकिन फ्रोब्लम्स बढ़ती है अनिंद्रा हाई बीपी और कब्ज की सिकायत होने लगती है साथी चिंता सिर्दर्द और नकारातम बाते दिमाग में आती हैं इसलिए हमेशा खुश रहने की कोशिस करें कईयों को गुस्सा करने की आदत होती होगी बात बात पर इंग्री होना गुस्सा करना च्छगड़ा गरना और लोग सोस्ते नहीं है कि इसका निगेटिव एफेक्ट मेरी बोड़ी पे कितना बढ़ने वाला है हां जी फिर से एक बार आप नोटिस करिएगा और मैं आपका वीडियो स्क्रीन पर भी वो आपको रिटल में मिल जाएगा उसको आप गोर से पाल सकते हैं गुसा करने से इम्मीन सिश्टम कमजोर होने लगता है हार्ट अटेक की स मौना बढ़ने लगती है इसकी प्रॉब्लम्स बढ़ती है अनिंद्रा हाई वीपी और कब्जी की सिकायत होने लगती है साथ ही चिंद तासिर दर्द और नगार अत्मत बातें दिमाग में आती हैं इसलिए हमेसा खुश रहने की को आई दोस्तों हम बात करते हैं अपने फ तो सबी से मेरा यह विवेदन है जो कुष्ट है कि आप कोई भी किसी भी प्रकार करना सहां ना करें चलिए अब हम बात करते हैं फैक्स नंबर 14 की जो जितने ज्यादा ठंडे कमरे में सोता है उसको उतनी ही ज्यादा ठ्रावने सपने आने की संभावना बढ़ जाती है सही अब आपने जो जितने ज्यादा ठंडे कमरे में सोता है उसको उतनी ही ज्यादा ड्रावने सपने आने लगते हैं आए हम बाब बात करते हैं अपने फैक्स नंबर 15 की गहरे मिले रंग का ये फॉल सेव का सबसे दोलब प्रकार है इसे आप स्क्रीन पर की देख रहे हुए अब इंचान कर बला अश्यर हुआ होगा ये से इतना कीमती है इसको ब्लेक डायमंड एपक क्यों घा जाता है अब हम बात करते हैं अपने फैक्स नंबर 16 की कि आपको पता है साब का जहर दू प्रकार का होता है हम में से बोटों को ये बात नहीं पता होगी लेकिन चलिए शव्ब है आज हम चैनल लेते हैं साब का जहर दो प्रकार का होता है किस टाइप का पहला होता है दि माग पर असर करता है और दूसरा होता है हिमोटॉक्सिक ये जहर फूरं को जमा देता है आयो दोस्तो अभम बात करते हैं फेक्चim गार सेवेंटिंग तित्ली एक ऐसा जियो है जो किसी जीज का स्वात अपनी पेरों से चक्ती है आप लोग चौक गये यह सुनकर की तित्ली अपने पेरों से स्वात कैसे लेती है जबकि हम लोग छीग से प्रिट्री जीज का स्वा नाम में है और यह इतनी बड़ी है कि इसकी अपनी एक नदी है अपना एक जंगल है और अपना एक मोसम है यह सभी सुना आपने आपको सुनकर आश्र हो रहा होगा कि व्युक्त की बड़ी कैसे हो सकती है लेकिन यह सच्छ तर्ष सच है कि एक वुफा ऐसी है जिस जोवियत नाम में है जिसकी अपनी एक नभी है अपना जिंगल और एक अपना मोसो में हाँ दुनिया में ऐसा फोट कुछ अचिकों गरी है जो अभी हमें जानना बागती है चलिए अब आते हैं अपने फैक्ष्ट नंबर 19 की दरफ और उसके बारे में जानते हैं तो हम बात कर लेते है kepada आकस से गिरने वाले विच्छी का ताफ मान सूर के ताफ मान से 5 चुना ज्यादा होता है आजी सब्放心 के अ ज्यानने होता है तो वो आपको ही मा समझने लगता है, हाँ फुलकुल सही अगर एक बतक के बच्चे ने पैदा होने के दशमणडबाद आपको देख लिया तो आपको ही मा समझने लगेगा आजो दोस्तों बात करते हैं कि क्या आप को पता है कि इमेल का आविश्कार किसी अमेरिकी में नहीं बल्कि एक 14 वरसी भारती बालत शिव आयांतुरई में 1978 में किया था और दुख की बात है कि हमारे भारत में बहुत लोग इन्हें की जानते ही नहीं है हाँ सही है बहुतों को तो यह लगता होगा कि इमेल का विस्कार किसी गिदेशी अविस्कारक नहीं किया होगा लेकिन यह जानकर आपको आशर होगा कि इमेल का विस्कार किसी अमेरिकी में नहीं बल्कि एक 14 वरसी भारती बालक स्यू आया दुरई में 1978 म कि आपको पता है कि दुनिया में एक मात ऐसा पच्ची है जिसके पंक में होते हैं हाँ पिल्कुल सही सुना आपने कीवी दुनिया में एक मात ऐसा पच्ची है जिसके पंक में होते हैं आये अब हम बात कर लेते हैं कोश्यन No.23 यानि fact No.23 के .. ôi सरी की स्रीप किस शीथ पर पसीना नहीं आता है की सिस्ते पर पसीना नहीं आता है तो आप कुछांद कर रहरानी होगी कि वह answer है हूट सरीप किस अंग पर पसीना नहीं आता है तो आपका जवाब होगा हूट हूट ऐसा है जिस पर पसीना नहीं आता है आई एव हम बात कर लेते हैं अपने फैक्ष नमर 24 फैक्ष नमर 24 इंसानी सरीर में सबसे ज़्यदा ताकत वर्थ मसल्स जीव होती है आईए अब हम बात कर लेते हैं अपने फैक्श नमर 25 की मानो सरीर में सबसे ज़्यादा काम करने वाला अंग कौन सा है तो आपको चानकर हैरानी होगी कि मानो सरीर में सबसे ज़्यादा काम करने वाला अंग हार्ट है जो मेरा हर्द है सबसे जिदा काम गरने वाला सरीरिक अंग जो है वो हार्ट है आईए दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं अपने फैक्श नमर टूंटी सिक्स की क्या आपको पता है कि रवीवार की छुटी किस सन से आरंग हुई थी तो जवाब है रवीवार की छुटी सन 1843 से आरंग हुई थी तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं पैक्श नमर टूंटी सेवन की क्या आपको पता है फैन का पूरा नाम क्या है तो अंसर है फैन का पूरा नाम वावर एन्रीच्ट इन निक होता है मैं एक बाते से रिवीट कर दे रहा हूं पैन का पूरा नाम वावर एन्रीच्ट स्कीन निक पोड़ता है जैसा कि आप वीडियो स्कीन पर देख सकते हैं आए हम बात कर लेते हैं पिर फैक्स नकरींट एट इसमाइल का पूरा नाम क्या है तो इसका चवआब है आपको चांदना pursuit जरूरि है और इसका जवाब है, हम सभी लोग अपनी लाइप में मुच्टी, हमेशा या कभी न कभी मिस्क्राते जरूर है, तो आपको पता होना चाहिए, इसमाइल का पुरा नामे क्या है, इसमाइल का पुरा नामे स्वीर मेमोरी की एक एक स्पेशन होता है, आज़े दोस्तों, हम बा होगा वाटर्वियो है, आज़े अब हम बात करते हैं अपने सफे लाज़ फैक्ट नूमबर फर्टी की और सथ्ट अमबर फर्टी है, जो आप इसकी वीडियोस्टीव पर रुप रहे हैं, ये किस पेश का छंडा में हो, ये किसी पेश का फ्रैश्या है, ये किसी पेश का आपको पसंद आई होकी और ऐसे ही रोचक चानकारी वचक गत्थों को चाननी के लिए आप हमें नेक्स्ट वीडियो के लिए कमेंट्स करें और अपनी राय अपना सुझाओ हमें कमेंट पॉक्स में चुरूर दें घन्नवाद